Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे भारत और मालदीव कूटनीतिक विवाद के बारे में। भारत और मालदीव के बीच जारी कूटनीतिक विवाद गहराता जा रहा है। हालिया घटनाक्रम में द्वीपीय राष्ट्र की सरकार ने अपने देश से भारतीय सैनिकों को वापस भेजने की समय सीमा तय कर दी है। मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू ने भारत से कहा है कि 15 मार्च तक वह अपने सैनिकों को हटा ले। यह बयान उन्होंने चीन दौरे के बाद दिया है, जिसके वे समर्थक माने जाते हैं। अब हम बात करेंगे भारतीय सैनिकों की वापसी को लेकर मालदीव ने क्या निर्णय लिया है। हाल ही में चीन की यात्रा करके आए मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू सख्त तेवर दिखा रहे हैं। मुइज्जू ने भारत से कहा है कि 15 मार्च तक मालदीव में तैनात अपने सैन्यकर्मियों को भारत वापस बुलाए। सार्वजनिक नीति सचिव अब्दुल्ला नाजिम ने राष्ट्रपति कार्यालय में एक संवाददाता सम्मेलन में कहा है कि राष्ट्रपति ने भारतीय सैनिकों को मार्च से पहले वापस जाने के लिए कहा है। इसी बीच भारतीय सैनिकों की वापसी पर चर्चा के लिए दोनों देशों ने एक उच्च स्तरीय कोर समूह बनाया है। समूह ने विदेश मंत्रालय में एक बैठक की है, जिसमें मालदीव में भारतीय राजदूत मुनु महावर भी शामिल हुए। नाजिम ने यह भी कहा है कि भारतीय सैनिक मालदीव में नहीं रह सकते। यही राष्ट्रपति डॉक्टर मुइज्जू की नीति है, यही सरकार की नीति भी है। भारतीय सैनिकों की वापसी पर फिलहाल विदेश मंत्रालय में चर्चा चल रही है। राष्ट्रपति मुइज्जू पिछले हफ्ते अपनी पहली चीन यात्रा के बाद हाल ही में माले लौटे हैं और परोक्ष रूप से भारत पर मौखिक हमले किए गए हैं। अब हम बात करेंगे इस पर भारत की प्रतिक्रिया के बारे में। दुबई में कॉप 28 शिखर सम्मेलन के मौके पर भारतीय सैनिकों की वापसी पर एक उच्च स्तरीय समूह का गठन किया गया था। यह निर्णय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मालदीव के राष्ट्रपति की मुलाकात के बाद लिया गया था। वहीं दोनों देशों में जारी तनाव के बीच विदेश मंत्रालय ने हाल ही में सैनिकों के मसले पर बयान जारी किया है। उच्च स्तरीय कोर समूह की पहली बैठक में दोनों देशों ने द्विपक्षीय सहयोग बढ़ाने और चल रही परियोजना के क्रियान्वयन में तेजी लाने पर चर्चा की है। बैठक में भारतीय विमानों और हेलीकॉप्टरों के संचालन को जारी रखने के लिए व्यवहारिक समाधान ढूंढने पर भी चर्चा की गई है। इस बैठक के बाद मालदीव के विदेश मंत्रालय के हवाले से स्थानीय अखबार ने लिखा है कि भारत सैनिकों की वापसी में तेजी लाने पर सहमत हुआ है। अब हम बात करेंगे कि इस द्वीप राष्ट्र में हमारे कितने सैनिक हैं और वे वहां पर क्या कर रहे हैं।
मालदीव से जिन भारतीय सैनिकों को वापस भेजने की बात की जा रही है, मालदीव के अनुसार उनकी संख्या महज अठासी है। मालदीव के लोगों की सेवा के लिए भारत ने मालदीव को डॉर्नियर 228 समुद्री गश्ती विमान और दो एच ध्रुव हेलीकॉप्टर दे रखे हैं। इन्हें संचालित करने के लिए वहां भारतीय सैनिक तैनात हैं। इसके अलावा ये सैनिक डॉक्टर के तौर पर लोगों की सेवा करने के साथ साथ वहां के पायलटों को ट्रेनिंग देते हैं और एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन का सर्वे जैसे काम भी ये करते हैं। अब हम बात करेंगे कि मालदीव हमारी सेना को हटाना क्यों चाह रहा है। पिछले वर्ष सितंबर में यानी कि 2023 सितंबर में मालदीव में हुए आम चुनाव के दौरान मुइज्जू की पार्टी ने भारतीय सैनिकों को हटाने के लिए चुनाव में इंडिया आउट अभियान चलाया था। मुइज्जू ने चुनाव में इंडिया आउट लिखी टी शर्ट पहनकर चुनाव प्रचार भी किया था। उनका चुनावी वादा था कि अगर चुनाव में जीते तो भारतीय सैनिकों को मालदीव छोड़कर जाने को कहा जाएगा। चीन समर्थक मुइज्जू ने राष्ट्रपति का पदभार संभालने के दूसरे ही दिन आधिकारिक तौर पर भारत सरकार से अपने सैनिकों को वापस बुलाने का अनुरोध किया था। वहीं हालिया चीन दौरे के बाद मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू के तेवर और भी सख्त हो गए हैं। इससे पहले उन्होंने भारत का नाम लिए बिना कहा था कि, कि किसी देश के पास मालदीव को धमकाने का अधिकार नहीं है। इसके साथ ही आज का हमारा ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.